कि नमस्ते साथियों जैसा कि आप जानते हैं सरकार ने ग्रामिट शिर्थ के कच्छे मकानों वह जुग्वी जोपड़ी में रहने वाले सभी परिवारों के हां पक्का आवास बनवाने का प्रावधान किया है जैसा आपने इस वीडियों के देखा वा सुना वीडियो बनाने के बाद संदाए में इसकीनी मीटिंग आजून किया गया और एक आवेदन पर त्यार करके संदाए के साथ ब्लाग अस्तर पर तसिल दिवस में और जिला अस्तर में जिला लिकारी का आवदन दिया गया और लगा तर समधाय के सांद तेरो कारी करने के बाद समधाय को परधाम मंदरी आवास जोना का लाब मिला अब सभी तर्वारों का पक्का आवास बन चुका है जिससे समधाय बहुत खुस है पहले दिक्कत एठी सर कि दो साल पहले यहां बहुत जवर जस्त बारिस हुई थी और बारिस यतना हुआ था कि ये पूरा जल से भरा हुआ था पूरा गाउं और किसी का घर मतलब काईदे से नहीं था नहाने खाने जो भी अनाज था घर में सामधृत था पहनने उढ़ने के के लिए बच्चेども के लिए सब एकदम बिकार होचो था साब बाठ में गिरपड़ गया थे एतना तक हो गया था कि लोग भुक्मरी के लिए कंगाल हो गए थे कि क्या खाएं क्या नची रहने के लिए कोई सादन नहीं छत भी नहीं था, किसी तरीके से लोग मढ़ा, किसी तरीके से जुगार बना करके लोग यहां रह रहे थे। आप आएं, यहां सब को मिटिंग किये, कि क्या परसान ही आप हकीकत देखें, आपके माध्यम से मैंने जिला अधिक्यारी के पास गया, तासिल दिवस पे गया, बलाक पे गया, चक्कर काटे, आपके सहयोग से, आपने हम लोग को सहयोग किये, वहां जाकर के हम लोग अपनी बात को बताएं, और यहां आकर इंक्वाइरी हुआ कि हकीकत क्या है, जिन लोगों का घर गीरा हुआ था, वो लोगों के आपके माध्यम से, जो सरकार से सहयोग मिलना चाहिए था, वो सब को मिला। आवाज के विशाय में हम लोग बहुत प्रयास किये, कि आवाज मिल जाएं, आपके माध्यम से, सब को आवाज भी मिल गया। अब सब अपने अपने आवाज में अब जहां तक है, हर ब्यक्त जिसको आवाज मिला था, सब संप्रूंट से बना करके अब रह भी रहे हैं। कोई दिक्कत नहीं है, सब खुश है। मैं जिला अधिक्यारी का भारी हूँ, तासिल दीवस जतने भी अधिक्यारी गण थे, उनका भारी हूँ, ब्लाग से भी अधिक्यारी में सब को धन्यमात देता हूँ, कि जो आपके माध्यम से एकार पूर्ण हुआ। नारे परगाम क्या समस्या थे पहले। अधिक्यारी में सब करता हूँ, मैं वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अधिस सब्सक्राइब करें, अधिस अधिक लोगों तक शेयर करें। मैं जिल कुमार बदूनुत परदेश से इंडिया अरट के लिए।